आज हम बनाएँगे Custard Rice Kheer. रबड़ी जैसी गाढ़ी और बहुत ही मलाईदार टेस्टी kheer बन जाती है। हाय एवरीवन, मैं हूँ Deepali. Welcome to my channel thepurevegkitchen. तो चलिए kheer बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने ली है दो से तीन बड़े चम्मच चावल। चावल को हमें पानी से अच्छे से धो देना है ताकि इसके ऊपर जो भी डस्ट हो वो निकल जाए और पानी हम ड्रेन आउट कर देंगे और अच्छा पानी डाल के हम इसे भीगने के लिए छोड़ देंगे 20 मिनट के लिए। अब हम कस्टर्ड का घोल बना देंगे। तो इसके लिए हमने तीन से चार चम्मच दूध ले लेना है और एक चम्मच वैनिला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर ले लेंगे। इसे हम मिक्स कर देंगे और कस्टर्ड का घोल बना के तैयार कर लेंगे। इससे kheer में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा और मावे जैसी kheer बन के तैयार हो जाएगी। अब हम चावल का पानी ड्रेन आउट कर देंगे और चावल यहाँ पे भीग गए हैं। आप देख सकते हो हाथों से चावल टूट रहे हैं, तो हम इसे हाथों से थोड़ा सा और तोड़ देंगे ताकि kheer बनने में आसानी हो। चावल को आपको पहले से ही सोक करके रखना है। अब चलते हैं kheer बनाने के प्रोसेस में। तो कढ़ाई को हमने गैस के ऊपर गर्म होने के लिए रख दिया था। एक छोटा चम्मच देसी घी हम इसमें डाल देंगे। जब घी मेल्ट हो जाएगा तो हम इसमें भिगोए हुए चावल डाल देंगे और चावल को हमें अच्छे से भून लेना है। मीडियम फ्लेम पे हम इसे तकरीबन चार से पाँच मिनट तक भून लेंगे। इससे kheer में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और आपने देखा कि हमने देसी घी का इस्तेमाल बहुत ही कम क्वांटिटी में किया है। अब हम इसमें 500 सौ M L full fat milk add कर देंगे। इससे बहुत ही रबड़ी जैसी kheer बनके तैयार हो जाती है। तो चावल को हमें पकाना है। यहाँ पर हमने कच्चे दूध का यूज़ किया है। आप कच्चा या उबला हुआ कोई भी दूध यूज़ कर सकते हो। जब दूध में एक अच्छा खासा उबाल आ जाएगा तो गैस की फ्लेम को हम स्लो पे कर देंगे और एक बार इसे चला देंगे। अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। तो एक चौथाई कप चीनी हम ऐड कर रहे हैं। आप अपने हिसाब से चीनी की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हो। और हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमने कुछ काजू, बादाम, किशमिश और पिस्ता कट करके लिया है। तो हम इस ड्राई फ्रूट्स को दूध में डाल देंगे और ऊपर से कुछ केसर के धागे डाल दें। इससे स्वाद भी अच्छा आएगा और कलर भी अच्छा आएगा। ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो या फिर जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद है वो आप इसमें ऐड कर सकते हो। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। अब हमें इसे पकाना है क्योंकि अभी तक चावल पके नहीं हैं और जब चावल पक जाएँगे तो सारा दूध सूख जाएगा। तो गैस की फ्लेम को हम स्लो पे कर देंगे और स्लो फ्लेम पे ढक्कन रख के हम इसे पाँच से सात मिनट तक पकाएँगे और हाँ, बीच-बीच में इसे चेक करते रहे, वरना ये जल भी सकता है। अभी हम खोल के चेक कर लेते हैं तो आप देख सकते हो कि लगभग चावल पक के तैयार हो गए हैं और चावल भी फूल गए हैं। एक बार हम इसे मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें 500 सौ एम एल फुल फैट मिल्क डाल देंगे। टोटल हमने एक लीटर दूध का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर हमने कच्चे दूध का यूज़ किया है, आप उबला हुआ दूध भी इसमें डाल सकते हो। जब दूध में एक अच्छा खासा उबाल आ जाएगा तो स्लो फ्लेम पे हम इसे एक मिनट तक चलाएँगे। अब जो हमने कस्टर्ड का घोल बना के रखा था वो हम इसमें डाल देंगे और तुरंत ही हम इसे मिक्स कर देंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना बने। इससे रबड़ी जैसी गाढ़ी और मलाईदार खीर बनके तैयार हो जाती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। तो अब हमें इसे पकाना है तीन से चार मिनट तक। ढक्कन रख के हम स्लो फ्लेम पे इसे तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। तीन से चार मिनट बाद हम इसे खोल के चेक कर लेते हैं। तो अभी आप देख सकते हो खीर को बहुत ही अच्छा कलर आया है केसर की वजह से और कस्टर्ड पाउडर की वजह से, और बहुत ही गाढ़ी खीर बनके तैयार हो गई है। मावे जैसी टेस्ट वाली ये खीर खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो फटाफट से आप इसे सर्व कीजिए, ठंडा या गर्म जैसे भी आपको पसंद हो। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल देंगे और ऊपर से कुछ ड्राई फ्रूट से सजा देंगे और ऊपर से हम थोड़ा सा केसर भी डाल देंगे। इसे दिखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो ये यम्मी और डिलीशियस Custard Rice Kheer खाने के लिए तैयार है। तो आप भी इसे घर पे ज़रूर से बनाइए, खुद भी खाइए और सबको खिलाइए और आपकी जो एक्सपीरियंस है वो मेरे साथ शेयर कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहे और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए हर हर महादेव।